नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
धनबाद नियोजनालय में 1130 पदों पर भर्ती कैंप कल। अवर प्रादेशिक नियोजनालय धनबाद बरटांड में 30 जनवरी को विभिन्न कंपनियों की ओर से भर्ती कैंप का आयोजन होगा। भर्ती कैंप के लिए 1130 पदों की वैकेंसी जारी की गई है। 18 से 27 वर्ष तक के युवाओं का चयन किया जाएगा। बता दें, आईटीआई पास युवाओं को मौका मिलेगा। सुबह साढ़े दस बजे से भर्ती कैंप की शुरुआत होगी। जॉब लोकेशन रोहतक, हरियाणा, सानोटा, उत्तर प्रदेश, पंचकूला व छत्तीसगढ़, फरीदाबाद, हरियाणा है। जानकारों का कहना है कि mechanical operator, electrical operator, production operator समेत अन्य पदों पर नियुक्ति होगी। भर्ती कैंप से संबंधित सूचना श्रम नियोजनालय प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग और प्रादेशिक नियोजनालय धनबाद से जारी कर दी गई है। नियोजन पदाधिकारी ने जारी सूचना में कहा है कि भर्ती कैंप में भाग लेने के लिए इच्छुक अभ्यर्थियों का Jharkhand के किसी भी नियोजनालय में निबंधित होना जरूरी है। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand में जनवरी का मौसम गर्म है। यहाँ का मौसम इस महीने अपने सामान्य तापमान से कई डिग्री ऊपर चल रहा है। दिन और रात दोनों तापमान लगातार सामान्य से करीब पाँच डिग्री अधिक चल रहा है। इस जनवरी में पहली बार राजधानी अन्य सभी वर्षों की तुलना में ज़्यादा गर्म है। यहाँ न्यूनतम और अधिकतम दोनों तापमान सामान्य से पाँच डिग्री अधिक है। राज्य के अन्य हिस्सों का भी यही हाल है। बचे शेष दिनों के दौरान भी इसमें बदलाव होने की संभावना नहीं है। इस लिहाज से पलामू कुछ हद तक ठंडा रहा, जहां गत दिनों तापमान सामान्य से नीचे रहा है। बजट में बेरोजगार युवाओं को रोजगार की उम्मीद। मंदी की आशंका के बीच बड़ी बड़ी कंपनियों में छंटनी का दौर शुरू हो गया है। इससे युवाओं की चिंता बढ़ गई है। भविष्य की चिंता में डूबे युवाओं का मानना है कि एक तो कोरोना की वजह से तीन साल काफ़ी कठिन रहा, अब हालात में थोड़ा सुधार हुआ है तो छंटनी का दौर शुरू हो गया है। इस स्थिति में आगामी बजट युवाओं को रोजगार देने वाला होना चाहिए। बता दें, एक फरवरी को आ रहे केंद्रीय बजट से युवाओं को काफ़ी उम्मीद है। केंद्र सरकार आम बजट में रोजगार को लेकर जरूर ध्यान देगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा पेश होने वाले आम बजट से उम्मीद लगाए इन युवाओं का मानना है कि बजट में न केवल करदाताओं के लिए राहत का प्रावधान होगा, बल्कि केंद्र सरकार महंगाई पर अंकुश लगाने के लिए कड़ा कदम भी उठाएगी। चतरा में सुरक्षा बलों से मुठभेड़ में मारा गया नक्सली। चतरा जिले के कुंदा थाना क्षेत्र अंतर्गत कारी मांडर गांव में शनिवार को दिन ग्यारह बजे सुरक्षा बलों और माओवादी नक्सलियों के बीच जमकर मुठभेड़ हुई है। इस दौरान दोनों ओर से सैकड़ों राउंड गोली चली।
इसमें एक नक्सली मारा गया है, जिसकी शिनाख्ती नहीं हो पाई है। लगभग घंटे भर चली मुठभेड़ के बाद माओवादी नक्सली जंगलों में भाग खड़े हुए। बताया जा रहा है कि यह मुठभेड़ पंद्रह लाख के इनामी माओवादी कमांडर मनोहर गांजू के दस्ते के साथ हुई है। चातरा और पलामू जिले की सीमा पर कुंदा थाना क्षेत्र के भुटकुइया कारी मांडर के आसपास नक्सलियों की गतिविधियों की सूचना पाकर सीआरपीएफ की कोबरा बटालियन और जिला पुलिस के जवान सर्च ऑपरेशन में निकले थे। गंभीर मरीजों के लिए Jharkhand में शुरू होगी एयर एम्बुलेंस सेवा। गंभीर मरीजों को देश के बड़े चिकित्सा संस्थानों तक पहुंचाने के लिए Jharkhand की सरकार जल्द ही एयर एम्बुलेंस की सेवा शुरू कराएगी। आमजन सरकार की ओर से निर्धारित दरों पर यह सेवा हासिल कर सकेंगे। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शनिवार को Ranchi में आयोजित नेफ्रो क्रिटिकल केयर कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन करते हुए यह घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand में स्वास्थ्य सुविधाओं को मजबूत करने को लेकर हमारी सरकार निरंतर प्रयासरत है। इसी कड़ी में एयर एम्बुलेंस की सर्विस जल्द शुरू करने का प्रयास किया जा रहा है। बेहतर इलाज के लिए मरीजों को देश के किसी भी कोने में स्थापित अस्पताल में जाना हो तो ये एयर एम्बुलेंस की सुविधा ले सकते हैं। पाँच सौ सत्तावन दिनों की मौन साधना के बाद जैनाचार्य का महापारण। पाँच सौ सत्तावन दिनों से तीर्थराज समेत शिखर में सिंह निष्क्रीडित व्रत में साधनारत अंतर्मना आचार्य प्रसन्न सागर महाराज ने शनिवार को पारसनाथ टोक स्वर्ण भद्रकूट पर ही महापारण संपन्न किया। इसके बाद जैनाचार्य समेत शिखर से नीचे उतरे। इस दौरान भक्तों में काफ़ी उत्साह देखा गया। जैनाचार्य के महापारण करने के बाद शिखर से चलते समय ही पुष्प वर्षा भी की गई। जैन धर्म के 24 में से 20 तीर्थकों की निर्वाण भूमि सिद्ध क्षेत्र समेत शिखर जी पारसनाथ में अंतर्मना आचार्य प्रसन्न सागर जी महाराज कठिन सिंह निष्क्रीडित व्रत और मौन साधना में लीन थे। धनबाद के हजारा अस्पताल में लगी भीषण आग। शनिवार की सुबह धनबाद के लिए एक दुखद समाचार लेकर आया। बता दें, शहर के जाने माने हजारा क्लिनिक में भीषण आग लगने से इस अस्पताल के डॉक्टर दंपति समेत छह लोगों की मौत हो गई, जबकि एक घायल है। घटना की सूचना पर मौके पर पहुँची दमकल की टीम ने कठिन परिश्रम के बाद आग पर काबू पा लिया। बताया जा रहा है कि सभी की मौत दम घुटने की वजह से हुई है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। जानकारी के अनुसार बैंक मोड़ थाना क्षेत्र के टेलीफोन एक्सचेंज रोड स्थित शहर के जाने माने हजारा क्लिनिक और अस्पताल में देर रात करीब एक बजे आग लग गई। Jharkhand में गो मुक्ति धाम का शिलान्यास। Jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नेतृत्व में राज्य के किसानों और पशुपालकों को आर्थिक रूप से समृद्ध बनाने के लिए कई योजनाओं को आकार देने का प्रयास जारी है। उसी कड़ी में सरकार द्वारा पहली बार गो मुक्ति धाम का शिलान्यास पायलट प्रोजेक्ट के रूप में किया गया।
हेसांग स्थित पशुपालन भवन में आयोजित पशु मेला सह प्रशिक्षण कार्यक्रम के उद्घाटन सत्र में ऑनलाइन जुड़कर उन्होंने कहा है कि जल्द ही पशुपालन विश्वविद्यालय बनाया जाएगा। कृषि सचिव ने राज्य के पशुपालकों के लिए वेबसाइट लॉन्च की है। इस वेबसाइट के माध्यम से राज्य के पशुपालकों के पशुधन से संबंधित सभी जानकारी उपलब्ध हो सकेगी। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव लड़ेगी सीपीआई। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई के Ranchi स्थित राज्य कार्यालय में राज्य परिषद की बैठक हुई। इसकी अध्यक्षता पशुपति कॉलेज ने की। बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया है कि सीपीआई रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव वाम दलों के सहयोग से लड़ेगी। सीपीआई ने वाम दलों से सीपीआई उम्मीदवार को समर्थन करने की अपील की है। जन समस्याओं को लेकर पूरे राज्य में 14 फरवरी को जिला मुख्यालय पर प्रदर्शन किया जाएगा। 11 मार्च को अल्पसंख्यकों के सवाल को लेकर Ranchi के एसडीसी सभागार में सेमिनार का आयोजन भी किया गया है। श्रृंखला बनाकर एचईसी कर्मियों ने किया विरोध। एचईसी के अधिकारियों का आंदोलन नवासीवें दिन भी जारी है। अधिकारियों को पिछले पंद्रह महीने से वेतन नहीं मिला है। ऐसे में शुक्रवार को सीआईएसएफ से हुई झड़प के बाद एचईसी के अधिकारियों ने शनिवार को मानव श्रृंखला बनाकर अपना विरोध दर्ज किया। वहीं इस दौरान अधिकारियों ने केंद्र सरकार को 17 फरवरी तक का अल्टीमेटम दे दिया है। एचईसी के अधिकारियों का कहना है कि हमने वेतन के भुगतान के संबंध में राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री सहित भारी उद्योग मंत्री को भी पत्र लिखा। इसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि अगर हमारी मांगें नहीं सुनी जाती है तो आने वाले समय में किसी भी तरह के आंदोलन की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की होगी। राजभवन के पास आमरण अनशन कर रहे स्वास्थ्य अनुबंध कर्मियों की हालत बिगड़ी। Jharkhand की राजधानी Ranchi में राजभवन के पास धरना दे रहे दो और स्वास्थ्य कर्मियों की तबीयत बिगड़ गई है। इन्हें अस्पताल ले जाया गया। अनुबंध पर काम करने वाली एक महिला स्वास्थ्य कर्मी को एंबुलेंस से अस्पताल पहुंचाया गया, जबकि दूसरे अनुबंध कर्मी को एंबुलेंस नहीं मिलने की वजह से ऑटो में ले जाना पड़ा। जिन लोगों की तबीयत बिगड़ गई है उनमें एएनएम जीएनएम संघ के अध्यक्ष वीणा कुमारी शामिल हैं। बता दें, वीणा कुमारी के अलावा एक और पारा मेडिकल कर्मी नवीन कुमार रंजन की भी तबीयत बिगड़ गई है। अस्पताल को फोन किया गया लेकिन एंबुलेंस उपलब्ध नहीं हो पाया, जिसके बाद ऑटो से नवीन कुमार को अस्पताल पहुंचाया गया। इसके पहले भी तीन लोगों की तबीयत बिगड़ चुकी है। सभी को अस्पताल में भर्ती कराया जा चुका है। जामताड़ा में पुलिस पर पत्थरबाजी करने वालों पर कार्रवाई। जामताड़ा के नारायणपुर थाना क्षेत्र के डोकीडीह गांव में मां सरस्वती की प्रतिमा विसर्जन के दौरान पुलिस वालों पर पत्थरबाजी करने के मामले में केस दर्ज किया गया है। बता दें, बीडीओ प्रभाकर मिर्धा और थाना प्रभारी अभय कुमार के लिखित आवेदन पर नारायणपुर थाना में अस्सी नामजद एवं तीन सौ से अधिक अज्ञात महिला एवं पुरुषों के विरोध मामला दर्ज किया गया। इस संबंध में नारायणपुर धारा कांड संख्या सात बाई दो हज़ार तेईस दर्ज की गई है और पुलिस कार्रवाई करने में जुटी हुई है। आपको बता दें कि पुलिस पर हुई पत्थरबाजी में नारायणपुर थाना के पुलिस इंस्पेक्टर समेत चार पुलिस अधिकारी एवं जवान घायल हो गए थे।
ई एफआईआर थाने अब तक धरातल से दूर। राज्य में खूंटी व रामगढ़ को छोड़कर 22 जिलों में एक साल पहले सृजित ई एफआईआर थाने अब तक धरातल पर नहीं उतरे हैं। यही वजह है कि ई एफआईआर पर पुलिस की जिस रफ्तार से प्रतिक्रिया की कल्पना की गई वह नहीं हो पा रही है। वर्तमान में Jharkhand online e FIR system पर आ रही शिकायतें संबंधी प्रक्रिया को पूरा करने में समय लग रहा है, क्योंकि जेओएफएस पर आने वाली शिकायतें संबंधित थाने में जाती है, जहां संबंधित पदाधिकारी शिकायतकर्ता से संपर्क करता है और उनकी शिकायतों की पुष्टि के साथ साथ उनके हस्ताक्षर का मिलान भी करवाता है। बता दें, जिलों में अपना ई एफआईआर थाना खुलने से ऑनलाइन शिकायतें सीधी उक्त थाने में जाएंगी, जहां प्रतिनियुक्ति पदाधिकारी सिर्फ वहीं काम करेगा। चाईबासा में सुरक्षा बलों को उड़ाने की साजिश नाकाम, 10 आईडी बरामद। नक्सलियों के खिलाफ कोल्हान के जंगल में चलाए जा रहे अभियान के दौरान शनिवार को सुरक्षा बलों को बड़ी सफलता मिली है। सुरक्षा बलों ने नक्सलियों के द्वारा लगाए गए 10 आईडी सहित तीन नक्सली समर्थकों को भी गिरफ्तार कर लिया है। इस संबंध में जानकारी देते हुए पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने कहा है कि 10 दिसंबर से ही नक्सलियों के शीर्ष नेताओं के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है। शनिवार को भी चाईबासा पुलिस सीआरपीएफ साठ बटालियन की ओर से संयुक्त अभियान चलाया जा रहा था। इसी दौरान गोइलकेरा थाना के ईचाहातू से ईचागोड़ा जाने वाली जंगली रास्ते गुटूसाई टोला के समीप पंगडंडी पर भाकपा माओवादी नक्सली संगठन द्वारा सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के लिए लगातार लगाए 10 आईडी को बरामद कर उसी स्थान पर विनष्ट कर दिया गया है। कॉलेज छात्राओं के साथ अभद्र व्यवहार, पुलिसकर्मियों पर लगा आरोप। भारत न्यूजीलैंड के बीच हो रहे टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच देखकर लौट रहे छात्राओं के साथ कुछ पुलिसकर्मियों ने न सिर्फ अभद्र व्यवहार किया बल्कि उनके साथ मौजूद कुछ लड़कों के साथ मारपीट भी की। मामले को लेकर छात्राओं के द्वारा Ranchi के प्रभारी सिटी एसपी के पास शिकायत दर्ज कराई गई है। बता दें, डोरंडा कॉलेज की दो छात्राओं से गश्ती में तैनात पुलिसकर्मियों ने न सिर्फ अभद्र व्यवहार किया है बल्कि उसके साथ छेड़खानी भी की है। घटना बीते शुक्रवार देर रात मेन रोड जेईएल चर्च के समीप हुई है। डोरंडा थाना क्षेत्र स्थित एक लॉज में रहने वाली छात्रा ने यह आरोप लगाया है। Jharkhand के प्रवासी श्रमिकों का तैयार होगा सर्वेक्षण रिपोर्ट। Jharkhand सरकार पलायन रोकने के लिए सर्वे करा रही है। सर्वे के माध्यम से जानकारी एकीकृत की जा रही है कि आखिर किन कारणों से लोग बाहर जाकर नौकरी करने को मजबूर होते हैं। सरकार क्या करे कि पलायन रोकी जा सके, इसकी जानकारी सर्वे के माध्यम से जुटाई जा रही है। सर्वे का स्टेटस क्या है, इसे रिपोर्ट में जान सकते हैं। बता दें, साल 2020 में कोविड की वजह से लॉकडाउन और समय समय पर इस वायरस के फैलाव से अगर किसी को सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है तो वह प्रवासी श्रमिक वर्ग सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं।